Welcome to special education. नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Special Education. सो दोस्तों, Chandigarh Administration के रिगार्डिंग एक भर्ती है SPCI Chandigarh. इसका आज ही नोटिफिकेशन जारी हुआ है और बहुत सारे कैंडिडेट्स के मेरे पास काफ़ी सारे कमेंट्स आ गए, सर इस भर्ती के बारे में बताओ, क्योंकि इसका जो नोटिस वायरल हो रहा है, मतलब जो नोटिफिकेशन इसका फैल रहा है सोशल मीडिया पर, उसमें कहीं भी क्वालिफिकेशन वगैरह नहीं है, सिर्फ पोस्ट का नाम है, कैसे अप्लाई करना है, सारी चीज़ें, एज लिमिट वगैरह कुछ भी मेंशन नहीं है। तो कैंडिडेट्स को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो रही थी कि सर इस वैकेंसीज़ के बारे में बताओ और ये वैकेंसीज़ सही है या नहीं है, फेक है या रियल है, एंड ये वाली पोस्ट के लिए फॉर्म भरना चाहिए या नहीं भरना चाहिए, इन सब के बारे में मैं आप लोग को डिटेल में बताऊँगा। सो वीडियो को एंड तक पूरा जरूर देखना। बट उससे पहले अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, then please do subscribe the channel, also press the bell bell icon so you can get all the latest update from our channel. तो चलिए दोस्तों, अब हम स्टार्ट करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। मैं आपको सीधा ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ ले चलता हूँ। सो स्क्रीन पर देखो आप लोग, आ, ये आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, SPCIC Chandigarh Administration की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया, ठीक है। सबसे पहली बात, ये आप लोग का हंड्रेड परसेंट रियल है, फेक नोटिफिकेशन नहीं है, ठीक है। आ, दूसरा, यहाँ पे जो पोस्ट निकाली गई है, आ, एक तो है आपकी डेटाबेस एक्सपर्ट, जिसको डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर भी बोलते हैं, डीबीए। दूसरी पोस्ट है सीनियर प्रोग्रामर डॉट नेट की एंड प्रोग्रामर डॉट नेट की। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम कैंडिडेट्स को ये आ रही है कि इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या मांगी है। पोस्ट आपकी बिल्कुल सही है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर नोटिफिकेशन मेंशन है ये वाला, हंड्रेड परसेंट आप लोग फॉर्म फिल कर सकते हो। बट इसमें वही लोग फॉर्म फिल कर सकते हैं जिन्होंने या तो बीसीए कर रखी है या एमसीए कर रखी है या फिर बीटेक कर रखी है या फिर एमटेक कर रखी है, मतलब जिनका कंप्यूटर का बैकग्राउंड है, कंप्यूटर की ग्रेजुएशन है, वो सारे कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। और जो ऑफिशियल वेबसाइट पर इन्होंने मेंशन किया है वहाँ पे कहीं भी डिटेल नोटिफिकेशन नहीं दिया हुआ, हो सकता है आगे आपका डिटेल नोटिफिकेशन आ जाए, अभी तो शॉर्ट नोटिस यही है। अगर आप लोगों में से जो अभी मैंने क्वालिफिकेशन बताई इनमें से कोई क्वालिफिकेशन आप लोगों ने कर रखी है तो ही अप्लाई कर सकते हो। सेकंड, इसमें जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी, जो मैंने रिसर्च की, वो ये आएगी कि पहले आपको इसमें पेमेंट करनी पड़ेगी, पाँच सौ रुपये इसमें आपकी फ़ीस लगेगी अप्लाई करने की, पहले आपके पाँच सौ रुपये कटेंगे, उसके बाद आप लोग का एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया जाएगा, ठीक है। और लास्ट टाइम जब ये वैकेंसीज आई थी उस टाइम पेमेंट्स कट गई थी कैंडिडेट्स की, फॉर्म फिल नहीं हो रहा था, बहुत प्रॉब्लम आई थी। हालांकि पेमेंट आपकी रिफंड हो गई थी, चार से पाँच दिन लगे थे रिफंड होने में, बट मेंटली कैंडिडेट्स बहुत परेशान हुए थे। तो आप लोग फॉर्म भरना चाहो तो भर सकते हो। क्वालिफिकेशन मैंने बता दी, अगर ये वाली क्वालिफिकेशन आप लोगों ने कर रखी है तो आप लोग ये वाला फॉर्म भर सकते हो। और चार अक्टूबर दो हज़ार चौबीस इसकी लास्ट डेट अप्लाई करने की। इसके अलावा कोई डाउट्स हो तो यहाँ पर इन्होंने कंप्लीट डिटेल दे रखी है, कॉन्टैक्ट नंबर भी दे रखा है, अपनी ईमेल आईडी भी दे रखी है, तो इनको कॉल करके कॉन्टैक्ट करके आप लोग सारे डाउट्स क्लियर कर सकते हो। और कोई डाउट्स हो तो कमेंट कर सकते हो, मैं भी क्लियर कर दूंगा। एंड ऐसी जॉब्स की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो।